बॉलिवूड के फैमस एक्टर अक्षे कुमार की हाल ही में रिलीज भी फिल्म समराट पृत्विराज के लिए जितना अक्षे को सराहा जा रहा है उतना ही उसे ट्रोल किया जा रहा है क्यूंकि अक्षे ने इस मूवी के प्रोमोशन के एक शो में ऐसा कह दिया कि स्कूल में पढ़ाय जाने वाले किताबों में समराट पृत्विरा चोहन के बारे में एक भी अध्याय नहीं है ऐसे में सोशल मिडिया यूजर्स ने अक्षे को अपने निशाने पर लिया है अक्षे की हिस्टरी ही कमजोर है ये कहते होए मुद्धा अक्षे की कैनेडियन नागरिक्ता पर आप पहुंचा है सातिवी की NCRT की किताब में पृतिवरा चोहन के बारे में दो अध्याय पढ़ाये जाते हैं और इसलिए लोग अक्षे को ट्रोल करते हो ये कह रहे हैं कि कैनेडियन कुमार को फिल्म प्रमोशन से टाइम मिले तो उसे ये ज़रूर पढ़ लेना चाहिए क्यूंकि भारत पाइतिहास कैनेडियन मुक्स में कैसे होगा वेल अक्षे ने रेश भक्ति पर कितनी सारे फिल्म्स किये हैं मगर फिर भी उसके उपर लगा कैनेडियन का टैग नहीं जा रहा है इलेक्षन के टाइम तो ये मुद्दा अपनी हद पार कर लेता है क्यूंकि सभी एक्टर्स वोट कर रहे होते हैं मगर अक्षे कुमार वोट नहीं करते क्यूंकि वो कैनेडियन नागरिक हैं अब सवाल ये उड़ता है कि अक्षे कुमार जो इंडिया में रहते हैं यही बिजनेस करते हैं और यही टैक्स भरते हैं तो ऐसा क्या हुआ जिससे अक्षे कुमार को कैनेडा की सिटिजन्शिप लेनी पड़ी तो इसका जवाब है अक्षे की असफलता और निराशा जिहा 92 में दिदार फिल्म से बॉली उड में डेब्यू किया मगर 90 के दशक में एक के बाद एक कई सारी फिल्में फ्लॉप होनी के कारण अक्षे निराश हो चुके थे अब अपना करियर खतम इस सोच में अक्षे ने अपना प्लैन भी फॉलो करने के बारे में सोचा और यही प् करियर को खत्म कर दिया मगर इसी बीच एक ऐसा चमतकार हुआ जिसे अक्षे के करियर ने फिर से उडान भर ली डिरेक्टर प्रियादर्शन ने अक्षे कुमार को हेरा फेरी के लिए साइन कर लिया और यह फिल्म इतनी सूपर हिट साबित हुई कि अक्षे कुमार हर एक ड पावजुद अक्षे ने आज तक अपनी नागरिक्ता को नहीं बदला है और यही बात आज अक्षे के ट्रोलिंग का मेन मुद्दा बन गया है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के साथ नॉन पॉलिटिकल विजिट के बाद भी ये मुद्दा बहुत चर्चा में था अक्षे न मेंने इंडियन पासपोर्ट के लिए एपला किया है वेल अक्षे कई सारी देशभक्ति की फिल्मे करते हैं चैरिटी को लाखों का डोनेशन देते हैं साथ ही इंडिया में धेर सारा टैक्स भरते हैं इसके बाद भी क्या आक्षे को भारत की नागरिक्ता लेना ज़रूरी ह इसके बारे में आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं साथ ही ऐसी ही इंट्रेस्टिंग और नौलिजबल वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं